हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो जैसा कि आप लोग कल के व्लॉग में देखे थे कि हॉल का ना, जैसे कि जो भी चेंजेस करने थे वो कर चुके हैं, मेरा हॉल तैयार हो चुका है और उसके बाद आ चुके थे जीसू के रूम में। और हकीकत बताए ना, आज तक जितना भी मेकओवर किए हैं, चाहे यहाँ पे चाहे जहाँ पे पहले रहते थे, सब जगह से बता रहे हैं, आज मुझे जितना डर लग रहा था मेकओवर करने में उतना मुझे कभी नहीं लगा। रीज़न ये है, लास्ट तक आप लोग वीडियो में बने रहिएगा और फिर देखिएगा कि क्या बात थी। वाकई बता रहे, ये ऐसा नहीं कि मैं आपको सस्पेंस में छोड़ रही हूँ कि हाँ आगे आगे आप लोग खुद देखेंगे ना कि मैं कितना ज़्यादा कंफ्यूज थी कि क्या करे क्या ना करे। इतना डर, <laughs> इतनी दहशत कभी किसी के नहीं होगा, ऐसा है। तो अभी चादर वादर तो हटा दिए हैं क्योंकि बहुत दिन से चादर बिछी थी और आप लोग को पता ही है कि हम लोग के ना इस वाले बेड पे चादर कोई भी नहीं अटती है और मैं मंगाई थी अमेज़ोन से जो चादर ना, तो फ़िलहाल इसी रूम के लिए मंगाए थे, तो वो आप भी बिछाएंगे, यानी कि बकरा ईद में वही बिछेगा और देखते हैं कि फिट होता भी है कि नहीं होता है। फिर उधर मैं ड्रेसिंग टेबल को साफ़ करने लगी और आज ना मेकओवर में इतना ज़्यादा डर था, इतनी दहशत में थे ना कि मुझे ऊपर वाले का सहारा लेना पड़ा, यानी अल्लाह ताला का सहारा लेना पड़ा। तो यहाँ पे ना नात शरीफ बज रहा है और जब भी जैसे कि मैं अधिकतर मॉर्निंग में सुनती हूँ तो काम स्टार्ट करते ना तो थोड़ा अच्छा लगता है। और मुझे आज तो ज़्यादा एनर्जी की की ज़रूरत थी और थोड़ा सा दिमाग वाकई कंफ्यूज था कि क्या करे क्या ना करे। और जीसू का डर था, भाई जीसू का रूम था, उसको ये नहीं पसंद, उसको ये नहीं, और उसको तो ये भी नहीं पसंद कि कोई उसके रूम में कुछ छेड़खानी करे। जब वो आए तो वही छेड़खानी करे, तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। मैं सोच रही थी जैसे होता है ना कि खुजली जैसा होने लगता है कि गुदगुदी होने लगता है कि अरे नहीं नहीं, जब सब रूम का मेकओवर हो रहा है तो इसका क्यों ना करे, <laughs> भले उसके आने पे चेंज कर देंगे वो अलग बात है। तो यहाँ पे ड्रेसिंग टेबल के इधर साफ ऑफ करें और ना लगातार आप देखेंगे कि ड्रेसिंग टेबल के जो साइड वाला है ना उसमें यही सब रखा है। एक तो हैंडीकैम है, जो हैंडीकैम हम लोग फर्स्ट बार जब लिए थे, जब जब जीसू मेरे ख्याल से दो महीने का था तब हम लोग हैंडीकैम लिए थे, तो वो है। और इसका भी जो जीसू का कुछ सामान वामान बेफालतू का ये सब, कभी कभी ना इस पे सेंट वेंट लगा देगा, ये लगा देगा, अरे थोड़ा सा फ्लावर पॉट लगाओ, ये सब लगाओ, उसको फूल पत्ती नहीं पसंद है। तो फिलहाल के लिए इधर मिरर उरर साफ कर दिए है और जो इधर साइड वाला है ना, कोशिश करेंगे कि कुछ इसको हटा दे और कुछ हरियाली ले आए, कुछ ऐसा जिसको आँखों से देखने में अच्छा लगे, ऐसा करने की कोशिश करेंगे। और जीसू का गिटार, और हाँ आप लोग बोल रहे थे ना इसको वॉल पे लगाने के लिए, लेकिन इसको जैसे कि हम तो बोले ही थे और हम लोग के जो पहले वाले रूम पे आप लोग देखे होंगे कि इसको ना वॉल पे ही लगाया था, लेकिन अभी इसको ना नीचे में रखना है। तो ठीक है, नीचे ही रहने देते हैं, क्या करेंगे बच्चों के आगे ना हम लोग का कुछ भी नहीं चलता। और ये तो जीसू का ही रूम है तो ठीक है, जी जी लो सिमरन अपनी ज़िंदगी यही कह सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए तो मैं कलरफुल एकदम लेकर चली आई हूँ कि ग्रीन है, रेड है, ऑरेंज है, वाइट है, सब इसमें मिक्स है। तो हम पहले ना अच्छे से लगा दिए। लगाने के बाद ना फिर हम दूर से आके देख रहे थे तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। फिर हमको ये भी था कि जीसू गुस्सा आएगा देखेगा, तो फिर उसको हटा दिए और ये वाला जो था इसको ऊपर में लगा दिए ताकि थोड़ा सा स्पेस बने और कुछ अच्छा लगे। तो पहले यहाँ पे ना ऑरेंज और ग्रीन लगाए थे, फिर हम सोचे कि नहीं ऑरेंज हटा देते हैं कि ऑरेंज हो सकता है कि ना पसंद हो, फिर गुस्सा आएगा तो ऑरेंज हटा दिए, ठीक है। फिर उसके बाद आ गए इधर स्पीकर में, क्योंकि जीसू के रूम में ज़्यादा कुछ ऑप्शन नहीं है, कुछ है ही नहीं रेक तो जो है इसी में आप कर सकते हैं। तो स्पीकर के ऊपर ये जो रेड वाला है, मैरून वाला जो है, इसको डाल दिए हैं क्लॉथ। और उसके बाद ये जो ऑरेंज वाला था ये मैं ना चाह रही थी कि इस रूम में फिट हो जाए, कहीं ना कहीं सेट हो जाए, लेकिन बस वही चीज़ है कि और ना जब भी लगा रहे थे फिर दूर से आके उसको देख रहे थे कि कैसा लग रहा है, तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। फिर उसके बाद हटा दिए। फिर उसके बाद हम सोचे ऐसे कर ले वैसे कर, लास्ट टाइम में आप देखेंगे ना कि मैं सब चीज़ हटा देती हूँ और इसको सिंपल ही रहने देते हैं। तो सिंपल मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा था, ये कह सकते हो। तो ये देखिए मैं अब इधर सेट करने लगी। काफ़ी देर इस रूम में मैं बताई ना कि जितना कंफ्यूज और जितना डर मुझे अब की बार लगा makeover krne me उतना कभी नहीं लगा होगा। तो जब जब लगा रहे थे ना उसके बाद दूर आके देख रहे थे, उसके बाद फिर हम ना कैमरे में भी देख रहे थे कि आप लोग क्या सोच रहे होंगे कि आज ये इनका दिमाग भी काम कर रहा है कि नहीं, क्या करना चाह रही है इनको खुद भी नहीं पता। और सही बता रहे हमको खुद भी नहीं पता था कि मैं क्या करना चाह रही थी। तो चलिए फ़िलहाल के लिए जितना भी है उतना हो गया है, और हो सकेगा तो जीसू के आने से पहले फिर सब नॉर्मल कर देंगे अगर उसको नहीं अच्छा लगेगा तो। तो चादर बिछा रहे हैं और चादर सही है, मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत बड़ी चादर है, लेकिन इस बेड के हिसाब से ये अट गई तो समझ लीजिए बहुत बड़ी चादर है। तो नॉर्मल अगर आपका बेड है ना तो काफ़ी अच्छा है। और जब मैं ये वाली बेडशीट ना वो अपने जो सेकंड वाले रूम में बिछाए थे तो काफ़ी अच्छा था, तो मैं समझ गई थी कि हाँ ये वाले बेड में हो जाएगा। तो फ़िलहाल अच्छा लग रहा है, लेकिन बस ये है कि इस रूम के हिसाब से ना ऐसे कलर मैच नहीं कर रहा है। अगर ये ब्लू की जगह अगर ब्राउन होता ना तो ज़्यादा खूबसूरत लगता, लेकिन बस ये है कि मुझे ब्राउन मिला नहीं था उस समय।
और भी कलर था लेकिन ब्राउन नहीं था। अगर ब्लैक भी होता ना तो ब्लैक भी चल जाता। तो अब्बा आ चुके हैं घर में और मैं एकदम इत्मीनान से अपने बेटे का रूम का ना मेकओवर सजाने में लगी हुई थी कि मान लीजिए बाय the way अगर कोई आ गया तो जीसू के रूम में बैठाया जा सकता है, तो उस हिसाब से मैं तैयारी में एकदम लगी हुई थी। तो ये वाला जो छोटा वाला कुशन है इसको भी लगाने की कोशिश की, लेकिन अब इसके साथ वो ब्राउन नहीं मैच कर रहा था तो इसीलिए उसको हटा चुके हैं। और अब अब क्या करेंगे तो जो साइड वाला जो टेबल है इसमें पहले ना मैरून कलर का बिछाए थे, तो मैरून कलर का हॉल में लगा दिए थे, तो इधर खाली हो गया था, तो वो जो हॉल में लगा था वो वाइट वाला ला के यहाँ पे लगा दिए। अब ना मुझे जो विंडो है ये थोड़ा सा ना अधूरा अधूरा सा लग रहा था, बहुत देर से सोचे कि क्या करें क्या करें। तो जो मनी प्लांट है ना, तो मनी प्लांट का पूरा बंच मंगाए थे ना, यानी उसमें मेरे ख्याल से बारह तेरह ऐसा था। तो मेरा मन किया कि लाओ आज हरियाली ही हरियाली, सावन आ रहा, सावन आ रहा है तो आज हरियाली ही हरियाली कर देते हैं। तो लगा दिए ये मनी प्लांट और बहुत खूबसूरत लग रहा था। अगर ये रूम किसी और का होता या हमारा होता तो हम तो कभी नहीं हटाते, मुझे ये वाकई अच्छा लग रहा था। उसके बाद फिर इसमें जो ना राइस वाला जो झालर होता है ना, तो वो इसमें लगा रहे हैं, सेट कर रहे हैं। मुझे लाइट वाइट थोड़ा सा होता है ना तो मुझे अच्छा लगता है, झालर वालर लैंप लगा हो जगह जगह, तो ये सब चीज़ें अच्छी लगती हैं। तो यहाँ पे लगा रहे हैं और बहुत खूबसूरत। देखिए यहाँ पे जब जिया लाइट जलाई तो अभी तो दिन का टाइम है ना, तो रोशनी थोड़ी सी आ रही है तो उतना क्लियर नहीं हो रहा है, तो अभी लाइट वाइट सब कुछ ऑफ करके और अच्छे से आप लोग को दिखाएंगे। तो ज़रा सा भी अगर आप अपने रूम को चेंज करते हैं तो सोचिए कितना अंतर आता है, अपने आप को भी अच्छा लगता है। और दो दिन से ना जब से हम चेंज चेंज किए हैं तब से ना लोग आ आके बार बार देख रहे हैं, बैठ रहे हैं, तो रूम एकदम नया की तरह हो जाता है और बैठने में उठना अच्छा लगता है ये। तो हम लोग ना लाइट वाइट बंद कर दिए हैं और उसके बाद ये देखिए कि ये विंडो ना कितनी खूबसूरत लग रही है। हाँ, इसके साथ ना जिया कह रही थी कि वो जो ब्लू वाला पर्दा है ना जो अभी हम लोग ईद में लिए, ईद के बाद लिए थे, तो जिया बोली मम्मी वो वाला पर्दा लगा दीजिए, लेकिन वो पर्दा तो आगे वाले रूम के लिए और काफ़ी ज़्यादा था, अगर हम यहाँ लगा देते तो फिर आगे वाले के लिए फिर कम पड़ जाता, इसीलिए नहीं लगाया। अब एक चादर के लिए पूरा चेंज करना तो सही नहीं है ना, तो बस जिया जिया झाड़ू लगा दी और उसके बाद ना फिर मैं पोछा लगाना स्टार्ट कर दी कि पोछा लगा लेते हैं। और पोछा जैसे कि जब भी मैं लगाती हूँ ना तो आ, मैं बेड के नीचे भी पोछा वोछा डालती तो जितना भी डस्ट वस्ट होता है ना तो वो भी आपका निकल जाता है मॉप से, तो और भी अच्छे से साफ़ हो जाता है। लेकिन आज ये वाला लगा रहे थे पोछा तो इससे भी अच्छा खासा पूरा साफ़ हो जा रहा था।
तो पोछा लगा लेते हैं और पंखा चालू कर देते हैं। पंखा चालू कर देंगे तो जल्दी जल्दी सूख जाएगा। और फ़िलहाल अभी इतना ही makeover किए हैं और बेडरूम वाले में तो कुछ ऑप्शन ही नहीं है क्योंकि अभी मेन एक जो वॉल है ना, जो है ही नहीं, जिसमें अभी लगाना बाकी है तो उसकी वजह से ना हम लोग का जो बेडरूम है थोड़ा सा अधूरा अधूरा सा लगता है ना तो उसमें कुछ करने का मन भी नहीं करता है। तो आगे वाले रूम से कारपेट लाके यहाँ पे बिछा दिए। बहुत दिन से सोच रहे थे कि कारपेट वहाँ से हटाना है। रीज़न ये है कि बरसात का टाइम है और बच्चे हैं, और जब वहाँ पे आगे वाले रूम में जब लगा रहता है ना तो बच्चे आते जाते हैं, हम बड़े भी आते जाते रहते हैं ना, तो बहुत कालीन गंदी हो रही थी, इसलिए यहाँ पे ला के लगा दिए और अच्छा भी लग रहा है। कभी-कभी हम लोग को भी बैठने उठने का मन करेगा ना तो यहीं पर बैठ जाएंगे। और इसके साथ जैसे कि रंग के साथ मैच कर रहा था, एक ये भी था, अच्छा लग रहा था। और उसके बाद चलिए आप लोगों को फुल जीसू के रूम को घुमा देते हैं। बहुत ज़्यादा तो कुछ makeover नहीं किए हैं, जो भी किए हैं डर डर के किए हैं। और जीसू को जब दिखाए तो वो ये भी बोला कि ये जो आप सब जगह हरियाली करी है ना, इसको मेरे आने से पहले हरियाली हटा दीजिएगा। तो जित जब तक है तब तक है, और जब आने वाला होगा तो हटा देंगे। तो फ़िलहाल के लिए जो भी छोटा मोटा है, कैसा लगा आप लोगों को ज़रूर बताइएगा। बकरा ईद के लिए तैयार कर दिए हैं क्योंकि एंड टाइम पे ना आ, फिर हमसे एक साथ सब कुछ नहीं हो पाता, इसीलिए हम सोचे ना कि थोड़ा थोड़ा करके ही जो भी चेंजेस हैं उनको करके और बकरा ईद के लिए तैयार कर देते हैं। तो बेडशीट अच्छी लग रही है, मैं आप लोग को एकदम इत्मीनान से दिखा रही थी कि ये जो बेडशीट है ना बहुत अच्छी है, जबकि मैं एक बार इसको वॉश भी कर ली हूँ, लेकिन ना वॉश करने पे कोई भी इसका रंग नहीं छूटा, कुछ भी नहीं, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो ये देखिए इसका ड्रेसिंग टेबल, ये भी ठीक लग रहा है, बहुत ज़्यादा अच्छा मैं ये नहीं कहूँगी, लेकिन घर में जितना भी सामान था उसी से किए तो थोड़ा सा चेंज हो गया और साफ़ उफ हो गया तो अच्छा लग रहा है। और आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करेंगे। I hope कि आप लोग को अच्छा लगा होगा। फिर मिलेंगे, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।